दोस्तो स्वागत है इस वक्त की बड़ी और महतून खबरों में दोस्तो आपको बतने की निरासरित प्रवासी सरमीकों को भी रासन और भरन पोसन भत्ता देगी योगी सरकार बताएंगे इस खबर को आपको विस्तार से वहीं अगली बड़ी खबर में आपको बताने की केरल ने पेस की मिज़ाल परवासी मजदूरों को भेजने के साथ दे रही है रास्ते भर का खाना वही अगली बड़ी खबर में आपको बताने कि दिल्ली में फंसे राजस्थान की लोगों को जीला कलेक्टर जारी करेंगे इपास जाने पूरी पर किरिया वहीं दोस्तो सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है कि CM नितिसकुमार ने कहा रेल किराये को लेकर बिहार लोटने वारे लोग नहों परेसान 500 रुपे भी देगी सरकार तो दोस्तो इन सभी बड़ी खबरों को आपको हम बताएंगे तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के घंटी को दबा लें कैमकि जो भी खबर आएंगी आपको तुरंत मिल जाएगी तरसल दोस्तो आपको बता दें कि लोगड़न में फंसे बिहार के ओपरवासी लोगों के बिहार आने को लेकर रेल किराये पर छीरे बिवात पर बिहार के मुख्य मंतरी नितिस कुमार ने साफ कर दिया है कि बाहर से आने वाले चातरों और मजदूरों का किराया बिहार सरक सरकार 500 रूपे देगी इसके सांथी उन्होंने अस्पस किया कि इन लोगों को रेल किराया देने की जरूरत नहीं है यह हमारी जिम्यदारी है तो दोस्तों आपको बताने कि जितने में बिहार के मजदूर बाहर में फंसे हुए चात्र फंसे हुए अगर रेलवे में सफर करते है तो बिहार सरकार उनको पैसे देने वाली है और साथ में 500 रूपे अलग से रूपे देने वाली है वहीं दोस्तों आपको बताने कि मुख मंतरी ने कहा कि राजस्शन के कोटा एवं अन्ने अस्थानों से जो भी चात्र बिहार आ रहे हैं उन्हें रेल किराया नहीं देना होगा इसके लिए बिहार सरकार रेलवे को पैसा दे रही है साथी बाहर फंसे मजदूरों एम अन्न लोगों के लिए भी निनाई लिया गया है कि उन्हें यहां आने तक के इस विडियो को लाइक करें और कमेंड बक्स में जरूर लिखें कि आप कहां पर फसे हुए हैं वहीं दोस्तो अगली बड़ी ख़वर में आपको बताने कि निरासित परवासी सरमीकों को भी रासन और भात्ता भरन पोसन देगी योगी सरकार दरसल दोस्तो आपको बताने कि इसी परकार से महरास्ट से दो ट्रेने से 273 लोगों की वापसी हुई है करनाटक केरल और पंजाब से भी सिगर ट्रेने चलाई जाने की आदेश दे दिया है और दोस्तो आपको बताने कि आने वाले समय में योगी सरकार ट्रेनों की संख्या बढ़ाने का भी आदेश दे दिया है तो इस परकार यूपी के जितने भी लोग सहर में फंसे हुए अब जल्द से जल्द अपने घर वापस लोट सकते हैं दोस्तो आगली बड़ी खबर में आपको बताने कि दिल्ली में फंसे राजस्थान के लोगों को जीला कलेक्टर जारी करेंगे इपास जाने पूरी परक्रिया आउक्त टीजे कभी था और राजस्थान फाउडेशन के याउक्त धीरा सिवास्तों ने दिल्ली सरकार को नोडल अजिकारियों के साथ बाचीत की है बाचीत में या निल्धारित हुआए कि राष्टीरे जाजधानी दिल्ली में लोगडाउन से परवाईत लोग जिन्होंने ब्यक्तिकत वाहनों से राजस्थान अपने घर आने के लिए ऑनलाइन रेजिटेशन करवाया है उन्हें इपास दिल्ली से जारी किया जाएगा और जल्द से जल्द उनको घर पे भेज़ा जाएगा वहीं दोस्तो अगली बड़ी खबर में आपको बता दें कि केरल ने पेस की मिसाल परवासी मजदूरों को भेजने के साथ दे रही है रास्ते भर का खाना दोस्तो आपको बता दें कि लोगडाउन के बिच देश के अलग-अलग सहरों के परवासी मजदूरों का वापस अपने-अपने सहर लोटने का सिलसिला लगतार जारी है केरल के तुरोंत पूरम में सरकार और परसासन की तरव से सोसल डिसंसिंग को लेकर पूरी सवधानी बरती जा रही है मजदूरों को बस से रेलबे एस्टेसन लाया जा रहा है इसके आलावा दो-दो बार इनकी मेडिकल जाच भी की जा रही है इसके लिए केरल सरकार ने IRCTC से बात की है इसके आलावा करीब 20 रेलबे अधिकारियों को भी ट्रेन में भेज़ा जा रहा है जिससे की चीनी भीमारी और लोगडाउन को लेकर सारे गाइडलाइन्स को फलो किया जा सके और दोस्तों आपको बताने कि इसके साथ ही किराया भी माप किया जा रहा है तो दोस्तों मुझे उमिद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज हमारी वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें और सियर जरूर करें और चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के घंटी को जरूर दबाएं क्योंकि जो भी खबरे आएंगी आपको तुरंत मिन जाएगी जय ही जय भारत